नमस्कार आप देख रहें स्पोर्ट्स हेलपलाइन चैनल दिल्ली पब्लिक स्कूल साकेत में बच्चों के लिए इंटर डीपियस बास्केट बॉल टूर्नामेंट्स गर्ल्स का आयोचन किया गया इस टोनामेंट में अंडर 14 कैटिगरी के बच्चों ने भाग लिया आपको बता दे कि इस टोनामेंट में दिल्ली NCR और देश भर के डीपियस स्कूल के बच्चों ने भाग लिया इस टूर्णामेंट के ओपनिंग में चीफ गेस्ट के रूप में दिल्ली पब्लिक स्कूल के डारेक्टर डॉक्टर डीयार सैनी और स्कूल के प्रिंसिपल अमिता मिश्रा मौजुद रहे इस टूर्णामेंट को लेकर बच्चों में काफी उत्सकता दिखी क्योंकि अंडर 14 के बच्चों के लिए आयजन किया गया और DPS Society ने पहली बार बास्केट बॉल में अंडर 14 में बास्केट बॉल गर्ल्स टूर्णामेंट आयजन किया वहाँ आये लोगों ने मीडिया से बाच्चित में क्या कहा आये देखते है इस खास रिपोर्ट में यह तो बहुत ही अच्छी चीज है क्योंकि अंडर 14 जोगे पहली बार हो रहा है और मिडल स्कूल के बच्चों के उपर पढ़ाई का इतना दबाव नहीं होता है तो इस उमर में अगर इन में यह रुची पैदा हो जाए और इंटर DPS लेवल का कमपेटिशन हो जाए तो स्वभाविक है कि इनका स्टेंडर्ड तो पढ़े गई पढ़ेगा हम देश में बास्केट बोल एकदम से बहुत अप कर रहा है गेम क्या लगता है कि DPS उसमें कैसा योगदान दे रहा है अपना देखिए NBA का पहला टर्नमेंट अभी मुंबई में हो रहा है तो जोश तो बढ़ी रहा है और DPS जैसा इंस्टिटूशन जिसके दोसों से जाधा स्कूल है अगर यहां के बच्चों में रुची डिवेलप हो तो कोई कारण नहीं है कि हमारे इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर्स ना डिवेलप हो तो शुरुवात तो स्कूल से ही होती है और अंडर 14 परफेक्ट एज है क्योंकि जुनियर स्कूल में बहुत छोटे होते हैं स्कूल में बोर्ड एक्जाम में लग जाते हैं यह जो उमर है क्ला सिक सेवन एट नाइन तक की यह बहुत ही अच्छी उमर है और यह डिपेस सोसाइटी का बहुत अच्छा इनिशिटिव है मैं जैसे कई डीपेस अलग अलग संथाम से हां आ जाये थे साकेत में उन बच्चों को और अपने बच्चों को क्या मैसेज दना चाहिए उनके लिए तो मैं यही कहूंगी मौसम बढ़िया है आप लोग दूसरे शहरों से आते हो एक दूसरे से मिलते हो खेल जीत हार जीत हार तो लगी रहेगी लेकिन कम से कम आपने स्टैंडर्ड देखा कॉंपटिशन देखा एक दूसरे से मिले दोस्ती बढ़ाओ जीतना हार अगर आप जीतते हैं तो बड़ी अच्छी बात है अगर नहीं जीतते हैं सब तो नहीं जीत सकते हैं अगर आप नहीं भी जीतते हैं तो देखो सीखो देखो कि किसी में टीम स्पिरिट अच्छी थी किसी की कोचिंग अच्छी थी आप अपने खेल को कैसे इंप्रूफ कर स तो स्पिरिट में गेम्स खेलना चाहिए। सबसे पहले तो हम डीपियो सोसाइटी के लिए ये कहना चाहता हूं कि ऐसी सोसाइटी जो आल राउंड होलिस्टिक डवलॉपमेंट चाहती है बच्चों का इतने बच्चे खेलने आए हैं स्ब्सपिटब्न है सबकों मौका मलेए सबसे इसलिए कराथे थाकि एक दूसरे सीखे गेम्स तो हई बेकिन कमसा ये आहे आप से मिले हमसे मिलें एक दूसए से मिलें और एक दूसरे सीखने के लिए हम कराते हैं यह रूट लेवल का है पहली बार करवा रहे हैं ओपन का तो हमारा होता है लेकिन यह अंडर फोल्टिन यह पहली बार हो रहा है ताकि नौमी दस्वी जारीं बारियों तक खेलते रहें और हम इनको लुकाप्टर करते हैं कैसे लगता है कि डीपीएस कैसे योगदान दे रहा है बास्केट बोल में और इस ट्रेम बास्केट बोल इंडिया में बढ़ रहा है पुपलर हो रहा है यह देखो स्कूलों के विना तो कुछ और राम हो नी सकता और इंडिया के स्कूल बहुत हो पब्लिक स्कूल भी गौवर्णमेंट भी सभी अब खेलों के प्रती सरकार भी ध्यान देने लगी है मीडिया ने भी काफी लिफ्ट किया है तो मेरे ख्याल से बास्केटवाल का फुचर वराइटा भी सेलक्शन जे होगी अलम्पिक टोक्यों के लिए वो भी मैचीज यहीं होने को थ्रियों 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 मेरे खाल से पूंचर बढ़िया और आप डिरेक्टर स्पोर्स है डीपिया सोसाइटी के लिए डारक्टर हूं खाली कि अपने स्टुडेंट्स को भेजने के लिए अभी यह बिगनिंग है मैंने बोला ना अभी आपने सभी सुनोंगी यह रूट शूट और प्रूट अब यह रूट है तो थोड़ा टाइम लेगे लेकिन आएंगे जरूर क्योंकि हैल्थ भी ज़रूर है इसके तुरू हम ब कि अपने लेकिन आएंगे जरूर बाला ना अबने के लिए के लिए आएंगे हैं लेले का बगाने संवस्चे इस चाहँड़ा है लेकिन से खभी मैंने लेकिने ले लेकिना आएंगे हैं